तो यार जो कल वाला वीडियो था वो यूट्यूब ने किसी वजह से रिमूव कर दिया, तो कल वाला और आज का वीडियो मैं साथ में डाल रहा हूँ, तो देख लेना। तो यार कैसा आप लोग, आपका स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो सबसे पहले आप सब लोगों को हैप्पी होली, आई होप आप सबने एंजॉय किया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टार्टिंग में हमको जो मिस्ट्रेस है उसको दिखा जाता है, वो बहुत घबरा जाती है और बोलती है आखिरकार ये है क्या, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में इस जैसी चीज़ नहीं देखी। और वो जो रोलर कोस्टर होता है ना, वो बहुत स्पीड से नीचे जाने लगता है, उसकी फट जाती है, उसकी इतनी फट जाती है, वो बोलती है नहीं बाबा अभी मैं नहीं बचने वाली, अभी मैं डेफिनेटली मर जाऊंगी। लेकिन वो किसी तरह सर्वाइव कर जाती है और वो नीचे उतर जाती है, लेकिन उसकी हालत बहुत पतली रहती है। पीछे वाले जो दो तीन लड़के उनमें से एक लड़का बोलता है कि इसमें मुझे मजा आया, चलो फिर से करते हैं। फिर वो बोलती है इसमें मज़ा आया क्या, इसमें कुछ मज़े जैसा था, था भी क्या? फिर वो उनमें से लड़, एक लड़का बोलता है कि चलो 160 सीसी के साथ जाते हैं, यानी कि और ज़्यादा स्पीड से हम घूमेंगे दूसरे झूले में। फिर वो घबरा जाती है और बोलती है आखिरकार क्या फिर से हम जाने वाले हैं क्या? लेकिन वो उनको फॉलो करने लगती है और बोलती है कि मुझे सिर्फ इनको फॉलो करना होगा अभी के लिए। फिर वो फॉलो करते करते एक जहाज जैसे झूले में बैठ जाती है और जैसे ही बैठती है, जैसे ही वो स्टार्ट होता है उसको तो वॉमिटिंग आना चालू हो जाती है, पूरी उल्टी उल्टी कर जाती है और बोलती है कि नहीं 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 ये ये बहुत गलत हो रहा है मेरे साथ, मुझे जल्दी यहाँ से नीचे उतारो। वो बहुत चिल्लाने लगती है लेकिन उसका कोई नहीं सुनता है और बोलती है अभी मैं यहाँ से नीचे गिरी तो मैं मर जाऊंगी, इसलिए मुझे यहीं पे रुकना पड़ेगा। फिर जो ऊपर जाने वाला झूला रहता है उसमें बैठ जाती है और जैसे ही वो नीचे आने लगता है उसकी इतनी फट जाती है, इतनी फट जाती है कि उस वो अपना मुंह खोलती है, उसके मुंह में भी उसको ही दिखा जाता है। फिर वो बोलती है कि नहीं नहीं मैं अभी यहाँ पे नहीं रुकूंगी, अगर मैं यहाँ से नहीं गई तो मैं ज़रूर मर जाऊंगी। लेकिन वो मरती उरती नहीं, फिर वो नीचे उतर जाती है और एक जगह आ जाती है। वो बोलती है ये ये कौन सी जगह है और इन लोगों ने कैसी अजीब सी चीज़ पहनी है, क्या ये लोग इसी तरह के कपड़े पहनते हैं? फिर वो अपने पीछे देखती है, पीछे जो एंकर होता है वो बोलती है कि आज हैलोवीन की पार्टी है तो आप सब लोग एंजॉय करो, ए डीजे गाना बजाओ, तो वो नाचने लगते हैं। फिर वो बोलती है आखिरकार ये है क्या, क्या यहाँ पे क्या हेवन की पार्टी चल रही है कि सब लोग यहाँ पे नाच रहे हैं? यहाँ पे तो जो अंडरग्राउंड के लोग हैं यानी कि भूत है वो भी है। फिर अपने पीछे देखती है और पीछे देखते ही बहुत शौक हो जाती है, उसको पीछे में दो मॉन्स्टर दिखाई देते हैं और वो बोलती है हाँ ये क्या है, और उसको इतना डर लग जाता है कि उसके मुंह से नहीं क्या उसकी आत्मा बाहर निकल जाती है और वो नीचे गिर जाती है। उसके साथ साथ जो अपना रियल वर्ल्ड है यानी कि उसकी दुनिया है उसमें भी वो नीचे गिर जाती है, बेहोश हो जाती है। सब लोग बोलते हैं mistress, queen, head leader, one के पलंग की हेड, ऐसे कैसे करके सब लोग बोलते हैं। और एक लड़की आती है उसको पकड़ लेती है और बोलती है कि जल्दी जो डॉक्टर है उसको बुलाओ, मिस्ट्रेस नीचे गिर गई अचानक, उसकी तबीयत खराब हो गई है। और वो डॉक्टर को बुलाने लगती है। उनमें से एक लड़की मेन कैरेक्टर के पास आती है और बोलती है कि आखिरकार तुमने मेरे मिस्ट्रेस के साथ क्या किया है? वो बहुत चौंकाता है और बोलता है हाँ मैंने क्या किया, बल्कि तुम्हारे मिस्ट्रेस ने मुझ पर अटैक किया था पहले, मैं तो सिर्फ वहाँ पे खड़ा था। फिर वो अपनी कैन होती है वो बोलती है कि आखिरकार मिस्ट्रेस अचानक ऐसे बेहोश कैसे हो गई है? फिर वो उसका गला पकड़ लेती है और बोलती है अगर मेरे मिस्ट्रेस को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें मार दूंगी। फिर कैन को बोलती है आखिरकार मिस्ट्रेस ने क्या देखा, मुझे पता करना होगा। फिर जो अपना मेन कैरेक्टर होता है ना उसको वापस से जेल में डाल देती है और बोलती है कि रहो जेल में साले सड़ो। अब अपना मेन कैरेक्टर पास आता है और बोलता है कि आखिरकार क्या तुम बीमार उमर हो क्या, क्या तुम अंधी हो, क्या तुम्हें दिखा नहीं दिया कि मैंने कुछ भी नहीं किया तुम्हारे मिस्ट्रेस के साथ? और इसके अलावा जो तुम्हारी मिस्ट्रेस थी उसने मुझ पर पहले अटैक किया था, क्या तुम्हें वो दिखाई नहीं दिया?
फिर वो बोलती है कि तुम ये मत सोचो कि हमको कुछ भी पता नहीं, जब मिस कैन के तुम्हारे पास आई थी तब तुमने उसे बहुत ज़्यादा जग, बहुत ज़्यादा जख्मी कर दिया था और तुमने उसे हील करने में मदद भी नहीं की थी। तो इसके अलावा तुम्हारे अंदर क्या क्या चल रहा है हमको क्या पता है। और इसके अलावा अगर हमारे मिस्टर के साथ कुछ हुआ तो मैं जो इनसे के ना जो कीड़े हैं ना उसके घर में तुम्हें बांध के डाल दूंगी और तुम्हारे हाथ उत काट दूंगी, और जैसे ही खून बहने लगेगा वैसे ही वो इनसे अटैक होंगे तुम्हारी तरफ और तुम्हें नोच नोच के खा जाएंगे और तुम्हें इतनी भयानक मौत मिलेंगी कि तुमने कभी सोची ना होंगी। वो बोलता है इसमें क्या लॉजिक है, अगर क्या होगा कि मैंने तुम्हारे मिस्ट्रेस को कुछ चोट नहीं पहुंचाई, क्या तुम ये सोच रही हो कि ये टूटी हुई सलाह के मुझे रोक पाएंगी, मैं जल्दी से तोड़ के भाग जाऊंगा। और मैं जो वांगू पलंग की सेंत है उसके पास इसीलिए आया था कि मेरे बॉडी में जो पॉइजन है ना वो मैं निकाल सकूँ। और वो सेंत को बोलता है कि सेंत वो सही में मैं नहीं हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया है, क्या आप कुछ बोलेंगे नहीं? यानी कि अपने जो कैन के होते हैं उसको भी जेल में डाल देते हैं इन लोगों ने, यार अपने अपने लोगों को डाल देते हैं, हालांकि उसने कुछ भी नहीं किया था। फिर वो बोलती है कि मुझे डर है कि मैं इस चीज़ में तुम्हारी मदद नहीं कर सकूँगी। वो बोलता है आखिरकार क्यों? वो बोलती है क्या तुमने देखा नहीं, मेरे पास सिर्फ सेन का टाइटल है, इसके अलावा मेरे पास ज़्यादा पावर भी नहीं है और यहाँ के बहुत सारे लोग मेरी रिस्पेक्ट भी नहीं करते, मेरी इज्जत भी नहीं करते, इसलिए मैं तुम्हारी कुछ भी मदद नहीं कर सकती। और इसके अलावा जो मेरे मिस्ट्रेस है वो मुझको सिर्फ कंट्रोल करना चाहती है और वो मेरी बात भी नहीं सुनना चाहती, इसलिए मेरी और मेरी मिस्ट्रेस की बनती भी नहीं है। फिर अपना मेंकड़ा उसको उसका ही बैच दिखा देता है और बोलता है कि इस बैच का क्या, इस बैच से तो हमें थोड़ी ना थोड़ी मदद मिलेगी। वो बोलती है इसका कोई फ़ायदा नहीं, ये सिर्फ मेरा पर्सनल बैच है, इससे तुमको कोई भी मदद नहीं मिलने वाली। उस अपना मेंकड़ा उस पर बहुत चिल्लाता है और बोलता है कि जब हम पहली बार मिले थे तुमने मुझे ये प-, तुम्हारा पर्सनल बैच दिया था, तब तुमने कहा था कि तुम जब वांगे पल में आओगे तब इस बैच को दिखा देना, तुम्हारी इतनी खातिरदारी होंगी, इतनी खातिरदारी होंगी तुमने सोची ना होंगी। फिर अपना मेंकड़ा बहुत शौक होता है और बोलता है क्या अभी हम क्या करने वाले हैं, और वो सो जाता है। हाँ यार लिटरली सो जाता है इस जैसी सिचुएशन में, और बोलता है भूल जाओ इसके बारे में, थोड़ी देर में सो जाता हूँ, जो मेरी जोर है वो कुछ ना कुछ करेंगी मुझको बचाने के लिए। फिर हमें उस सर्वेंट को देखा जाता है, वो सर्वेंट बोलती है कि तुम पहले फार्मासिस्ट को बुलाओ और मैं जो शूटिंग इंसेक्ट है उसको लाने के लिए जा रही हूँ, क्या तुम समझ गई? वो बोलती है हाँ हाँ समझ गई। फिर हमें जियर को देखा जाता है, वो बोलती है कि ये सब मेरे मास्टर का प्लान था जैसा कि मैंने सोचा था, और बोलती है कि मेरे मास्टर को, मेरे मास्टर पहले से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए और वो मेरी परवाह करते थे, इसलिए वो मुझे यहाँ पे मेरी मदद करने के लिए आए हैं। फिर वो बोलती है कि मेरे, मेरे जो पहले के मास्टर थे वो जो वांगू पलंग की मिस्ट्रेस है उसके साथ सीधे सीधा सामने करने के लिए बहुत डरते थे, लेकिन जो मेरे अभी के मास्टर है ना सिर्फ उन्होंने जो वांगू पलंग के हेड है उसके साथ सीधे सीधे सामना किया, बल्कि बिना कुछ एफर्ट लगाए उसको सीरियसली इंजर्ड कर दिया। फिर उसके रूम में आती है और बोलती है कि इसने मेरे फेवरेट मास्टर पे अटैक करने की हिम्मत की है, मैं इसे सही में मार दूंगी, और उसे मारने के लिए आगे बढ़ जाती है और बोलती है कि मैं अभी इसमें इसको सही में मार देती, लेकिन जो मेरे मास्टर के अंदर जो पॉइजन है उसका सीक्रेट जो इनके वांगे पलंग में ही छुपा हुआ है, मैं इसको इसलिए मार नहीं सकती। और वो बुक ढूंढना चालू कर देती है, लेकिन उसको स्टोरी बुक के सिवाय कुछ भी नहीं मिलता और बोलती है कि आखिरकार जो वांगे पलंग का सीक्रेट है वो कहाँ पे है, यहाँ पे तो कुछ उसके रिलेटेड नहीं है, गु इंसेक्ट के रिलेटेड। और उसके तरफ गुस्से से देखने लगती है और बोलती है कि अगर मुझे यहाँ पे कुछ भी नहीं मिला तो मैं इसे सही में मार दूंगी। और उसे एक अलमारी के साइड में एक लकड़ी का बॉक्स दिखता है और उसे उठाती है और बोलती है कि एक लकड़ी का बॉक्स, यहाँ पे तो ताला लगा हुआ है।
यहाँ यहाँ पे कुछ ना कुछ तो होगा, इसलिए ये छुपा कर रखा गया था उस कोने में, तो मुझे इसे लेके जाना पड़ेगा। और उसे लेके जाने लगती है। फिर उसको होश आने लगता है जो मिस्ट्रेस है उसको, और बोलती है कि मुझे लग रहा था कि मैं मर ही जाऊंगी, और उठ जाती है और वो सोचने लगती है और उसे याद आता है कि मैं कहाँ पे थी, मैं उसको मेमोरी में देख रही थी और उसकी मेमोरी में मुझे बहुत सारे गोस्ट दिख दिख रहे थे। और वो बहुत घबरा जाती है और बोलती है कि वो बंदा वो बंदा सेमी सिंपल नहीं होगा और बस मजे के लिए वो उन जैसे इंस्ट्रूमेंट का टॉर्चर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। और बोलती है कि आखिर में मुझे जो चीज़ दिखी थी क्या वो अंडरवर्ल्ड का कोई गोस्ट था? और वो बहुत घबरा जाती है और बोलती है कि मुझे देखना पड़ेगा, उस जैसा सिमिलर कंटेंट तो मेरे जो बुक है उसमें था। और वहाँ जो शेल में रखी हुई बुक है उसमें से एक बुक उठा देती है और बोलती है कि हाँ यही बुक होंगी, और उसे पढ़ने लगती है। पीछे से जोर भी उस बॉक्स को खोलने लगती है और बोलती है क्या उसने मुझे नहीं ढूंढा? फिर जो अपनी मिस्ट्रेस है वो बोलती है कि मुझे मिल गया, और वो पढ़ने लगती है। फिर वो अपने रूम में से बाहर निकल जाती है। जो सर्वेंट होती है वो बोलती है मिस्ट्रेस क्या तुम आप उठ गई? और जो फार्मासिस्ट था उन्होंने कहा था कि बस आप बहुत डर गई हो, थोड़ा रेस्ट करूंगी तो आप ठीक हो जाएंगी। और वो बोलती है कि अभी वो बंदा कहाँ पे है? और वो बोलती है कि आप क्या उस बंदे के बारे में बात कर रहे हो जिसने कि आपको कोमा में डाला था? जब आप बेहोश हो गई थी तब मैंने वापस उसे डंजन में डाल दिया था। वो बोलती है क्या, जल्दी जाओ और उसको यहाँ पे इन्वाइट करो। और बहुत घबराने लगती है और बोलती है ये गलत है, उसे रोक देती है और बोलती है नहीं नहीं तुम रुक जाओ, मैं पर्सनली जाऊंगी उसको इन्वाइट करने के लिए। और वो निकल जाती है। फिर हमें जेल का सीन देखा जाता है। वहाँ पे जो सेंट होती है वो बोलती है कि लीजिए तुम क्या कोई तरीका नहीं ढूंढ सकते कि तुम यहाँ से जल्दी भाग जाओ? और मैं बोलता है कि अगर मैं भाग जाऊँगा तब आप पे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आएंगी और उसको पता है कि मैं कहाँ पे रहता हूँ, तो भागने का कोई फ़ायदा नहीं है। वो बोलती है क्या तुम दूसरी जगह रहने के लिए नहीं जा सकते? और वो बोलती है कि तुम मिस्ट्रेस के बारे में कुछ नहीं जानते, वो जब उठेंगी तब कुछ ना कुछ तो करेंगे तुम्हारे साथ। फिर वो बोलती है कि वो जब उठ जाएंगी तब तो वो तुम्हें जो इंसेक्ट है उसके पास फेंक देंगे खाने के लिए ऐसे ही। और वेंकट बोलता है ये तो बहुत क्रूअल है, लेकिन जो मेरे लेकिन जो मेरे पास जो स्ट्रेंथ है उसके साथ तो मैं उसका मुकाबला कर सकता हूँ। फिर पीछे से कोई बोलता है कि मिस्ट्रेस जरा आराम से। वो दोनों शौक होते हैं, वो बोलते हैं क्या मिस्ट्रेस यहाँ पे आने वाली है? जो सेंट है वो बहुत घबरा जाती है और बोलती है कि अभी कुछ ना कुछ होने वाला है। फिर हम वेंकट को देखा जाता है, वो बोलता है कि मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि ये सब मिसअंडरस्टैंडिंग है। वो बोलते हैं हाँ हाँ इसमें सिर्फ मेरा फॉल्ट है, मैंने बहुत बड़ी मिस्टेक की है। और वो अपने मेरे को बोलता है क्या आपका डिसेबल ठीक है? वो बोलता है कि इसमें सिर्फ मेरा फॉल्ट है, मैंने ध्यान से नहीं रखा। वो बोलती है नहीं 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 इसमें तुम आपका फॉल्ट कुछ भी नहीं है, इसमें सिर्फ मेरा फॉल्ट है। वो ऐसे बातें करने लगती है, अपने कहने को बहुत शौक होती है और बोलती है क्या ये ये कौन सी सिचुएशन है, आखिरकार ये क्या चल रहा है? मुझे लगा कि जब मिस्ट्रेस उठ जाएंगी तो इसको जो इंसेक्ट है उसके पास फेंक देंगे खाने के लिए। फिर अपनी जो मिस्ट्रेस होती है वो बोलती है क्या क्यों क्या तुम अभी तक यहाँ पे हो, चलो जाओ जाओ यहाँ से, मैं शॉपकीपर ली के साथ थोड़ी बात कर रही हूँ। और लिटरली उसे वहाँ से भगा देती है और उनके बाहर आ जाती है। लेकिन वो भी बहुत शौक होती है, वो बोलती है आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है। फिर जो मिस्ट्रेस रहती है वो बोलती है कि शॉप कर शॉपकीपर ली लगता है आपकी चाय खत्म हो गई है, लीजिए एक एक और कप चाय पीजिए। और अना वेंकट बोलता है कि मिस्ट्रेस आपको इतना पोलाइट होने की कोई ज़रूरत नहीं है। और वेंकट बोलता है कि आपका जो एटीट्यूड है वो बहुत चेंज हो चुका है और मैं सच कहूँ तो मुझे आपसे थोड़ा डर लग रहा है। और बहुत घबरा जाती है और बोलती है कि इसको याद है कि मैंने पिछली बार इस पे अटैक किया था। और बोलती है कि ये बंदा हेवन का एक गॉड होगा और मुझे इसको ऑफेंड नहीं करना चाहिए वरना ये मेरी बैंड बजा सकता है। और उसके सामने लिटरली झुक जाती है और बोलती है कि मैं एक छोटी बच्ची हूँ, मुझको पता नहीं है कि बड़े के साथ कैसे बात करें, इसलिए मुझे माफ़ करो। वेंकट बोलता है कि आप झुक के गई हो, मैं आपकी कोई मारने वाले नहीं वाला हूँ, आप उठ जाओ। मिस्ट्रेस बोलती है कि मुझे पहले से ही पता है कि आपकी आइडेंटिटी क्या है, क्वैन क्यू ने इसके बारे में पहले ही मेंशन किया था कि आप बहुत कैपेबल हो। और बोलती जब तक आप मुझे थोड़ा बहुत सिखाओगे तो मैं वांगू पलंग की हेड आपको डेफिनेटली देखूंगी और आपके ऑर्डर को मानूंगी। फिर अपना मेन बोलता है क्या इसने मेरी आइडेंटिटी पहचान ली है, लेकिन ये कैसे हो सकता है, क्या वो डीमन लॉर्ड जीवी का पॉइजन है उसने क्या कोई थोड़ा बहुत असर कर लिया है। का फादर शाओसी, उसकी बहन दामी और उजिन को दिखा जाता है जो कि रोते हुए बोलता है कि मास्टर आप वापस आ गए। फिर जो कैरेज में से वांगी पलंग की हेड रहती है वो उतरती है, सीधा ई के पास आ जाती है और बोलती है कि आयरन क्लाउड सेक के मास्टर बहुत लंबा समय हो गया ना हम मिले नहीं। पीछे से अपना मेन बोलता है यो कैसे हो ब्रदर सिया, वो बोलता है हाँ ठीक हूँ मैं। फिर जो वांगी पलंग की रहती है वो बोलती है कि मैंने सुना है कि क्वैनक्यू ने यहाँ पे एक नया दोस्त बनाया है और उसने शॉपकीपर ली को मेरी जगह इन्वाइट किया था गेस्ट की तरह और उसने आपको बताया भी नहीं और वो उसको लेके चली गई, इसके लिए मुझे माफ़ करना। वो बोलता है टेंशन की बात नहीं है, अभी ब्रदर अभी वापस आ गए ना। और अपने मन में बोलता है कि ये औरत, ये औरत का तो एटीट्यूड तो बहुत चेंज हो चुका है सडनली, लेकिन ये, ये कैसे हो सकता है, ये औरत तो बहुत डोमिनेटिंग है और ये अपोजिट सेक्स के साफ साफ खिलाफ है, वो इससे बहुत नफरत करती है। और कैनक्यू के मुताबिक ब्रदर, ब्रदर आवी को इसने अपनी, इसी ने ही अपनी जगह छुपा के रखा था, फिर इतनी अच्छी तरह बात कैसे कर सकती है। फिर जो वांगे पलंग कहते थे वो बोलती है शॉपकीपर ली मैं बाद में आपकी इनमें रुकने के लिए आऊँगी और चार पाँच दिन तो रुक के ही जाऊँगी। वो बोलते हैं हाँ आपके लिए तो मेरी इन हमेशा से खुली है। फिर पीछे से उजिन रोते हुए बोलता है कि मास्टर आप कहाँ चले गए थे, मैंने आपको बहुत मिस, मिस किया। फिर जो ये का फादर होता है वो बोलता है कि इसका एटीट्यूड तो बहुत ही ज़्यादा चेंज हो चुका, चेंज हो चुका है, वो कितनी अच्छी तरह ब्रदर, ब्रदर आवी से बात कर रही है। फिर वो बोलती है शेख मास्टर जब मैंने शॉपकीपर ली को वापस दे दिया है तो मैं अपनी कनकी को उसे वापस लेके जाना चाहूँगी और इसके अलावा मुझे शॉपकीपर ली के साथ थोड़ी बात करनी है तो थोड़ा मुझे अकेले में छोड़ दो। वो लोग इसको अकेले में छोड़ देते हैं। फिर अपना मेंकड़ बोलता है कि तुम यहाँ पे रुको मैं आप तुम्हारे लिए लाता हूँ। वो बोलते हैं हाँ तकलीफ के लिए मुझे माफ़ करना। वो बोलता है इसमें तकलीफ क्या है, मेरे पास तो बहुत सारे पड़े हैं। फिर वो बहुत सारे स्क्रॉल लाता है और उसको दे देता है। वो बोलता है कि इतने सारे स्क्रॉल तुम कहाँ पे लेके जाऊंगी, तुमने तो बैग भी नहीं लाया है तो तुम कहाँ पे लेके जाऊंगी। वो बोलते टेंशन क्यों ले रहे हो, मेरे पास ये स्पिरिचुअल ब्रेसलेट है ना, और वो पूरा सामान स्पिरिचुअल ब्रेसलेट में रख लेते हैं। बोलते हैं कि इसके लिए धन्यवाद आपको शॉपकीपर लिए। वो बोलते टेंशन मत लो, मेरे पास तो बहुत सारे थे और जब नया स्टॉक आएगा तब बाद में मैं आपके लिए ये भेज दूंगा। वो बोलती इसके लिए शुक्रिया। और मैं ये सोच रहा था कि तुम्हारे मेरे साथ बहुत बड़ी दुश्मनी है इसलिए तुमने मुझे जहर दिया था। मैं बस यही चाहता था कि मैं थोड़ी बहुत स्किल सीख लूँ और उसके पास इस वर्ल्ड में थोड़ी बहुत स्किल नहीं है, या ऐसा कह सकते हैं कि उसके पास बहुत सारी रेयर चीज़ें जो कि बहुत और जो कि और भी ज़्यादा वैल्यूएबल है। फिर वांगी पलंग हेड बोलती है कि मैंने पहले कहा था कि आपको कोई किसी भी चीज़ में मेरी मदद चाहिए तो आप सीधे सीधा बोल सकते हो, उसमें अगर मैं मदद कर सकती हूँ तो मैं ज़रूर करूँगी। अपना मैं तो बहुत खुश होता रहा और बोलता है कि हाँ हाँ मुझे एक चीज़ में मदद चाहिए, जो मेरे अंदर कीड़ा है ना उसे निकाल दो। वो बोलती है हाँ तुम्हारे अंदर कीड़ा है, लेकिन ये कैसे हो सकता है। अपना मैंने बोलता है क्या ये नहीं हो सकता है क्या, और क्या तुमने नहीं कहा था कि तुम मेरी आइडेंटिटी को पहचान चुकी हो, तो तुम इस जैसा क्वेश्चन मुझसे क्यों पूछ रही हो। क्या ऐसा हो सकता है कि तुम भी इसे नहीं निकाल सकती और इससे तुम्हें साधारण इंसान की तरह प्रेजेंट भी नहीं कर सकता। वो पीछे से शौक बोलते हैं क्या। मैं क्या बोलता है कि मेरे अंदर जो गू इंसेक्ट है क्या वो इतना पावरफुल है कि वो इससे भी नहीं निकल सकता, क्या ऐसा हो सकता है कि वो गॉड से भी ना निकले।
इससे तो बहुत परेशानी खड़ी होंगी। और अपने स्किल के इस्तेमाल करके उसे सर्च करने लगती है, उसके अंदर ढूँढने लगती है और बोलती है किसकी हिम्मत है इसको सम्मित करने की। यहाँ तक कि मैंने भी उसके मेमोरी में देखा था, मेरी तो फटके चार हुई थी, यहाँ तक कि मैं बहुत दिन तक बेहोश थी। और वो शौक थी। अपना मेंकट बोलता है अच्छा क्या है, क्या गलत है, क्या तुम ये चाहती हो कि मैं वो, मैं वो मेडिसिन सूप पीऊँ? वो तो बहुत शौक थी, बोलती है कि अभी बहुत अभी ख़त्म हुआ, मैं ये मेरे से बहुत सारे क्वेश्चन पूछेगा कि आखिरकार मैंने उसे ठीक क्यों नहीं किया, मैं उसे क्यों क्यों नहीं कर सकी। वो बोलती नहीं नहीं मुझे फिर से ट्राई करना पड़ेगा। और बोलती है कि दूसरों को धोखा देना ये ठीक है, लेकिन मैं इसको धोखा नहीं दे सकती, क्योंकि अगर इसको धोखा दूंगी तो ये गॉड को धोखा देने के बराबर होगा, मुझे और कोशिश करनी पड़ेगी। और लिटरली अपनी पूरी पावर लगा देती है, पिछवाड़े में से जिधर भी है पूरी पावर लगा देती है और उसे ढूंढने लगती है, लेकिन घंटा फर्क नहीं पड़ता। अपना मेन बोलता है आखिरकार क्या हुआ, क्या तुम ठीक हो? वो बहुत थक जाती है और बोलती है कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है, मैंने पूरी पावर लगा दी, मैंने पूरे पिछवाड़े से पूरी पावर लगा दी थी, लेकिन मैं फिर भी उसे ढूंढ नहीं सकी। यहाँ तक कि वो उसकी बॉडी में कहाँ पे ये भी पता नहीं कर सकी, मैं तो बहुत नल्ली हूँ। और अपना मेंकट बोलता है क्या तुम भी इसे ठीक नहीं कर सकती? वो तो पूरी टूट जाती है और बोलती है कि ये कैसे हो सकता है। और उनके कहने का मतलब था कि उन्होंने बहुत सारे तरीके का इस्तेमाल किया है इस पॉइजन को निकालने के लिए, लेकिन वो फिर भी नहीं निकला, तो मेरे से क्या निकलेगा। फिर वो बोलती है एक मिनट, मैं ये कैसे भूल सकती हूँ, ये इंसान ये इंसान नॉर्मल इंसान नहीं है, ये शायद से दूसरी जगह से आया होगा, दूसरे वर्ल्ड से आया होगा जहाँ पे गॉड रहते हैं, मुझ, मुझको इनको फॉलो करना पड़ेगा। और वो तो बहुत हायर वर्ल्ड में रहते होंगे और जो मेरा वर्ल्ड है वो तो बहुत लो से लो लो में आता होगा। अगर मैं इस कीड़े को निकालने में मदद करूँगी तो इस वर्ल्ड में लोग मेरी तारीफ करेंगे और मुझे ही फॉलो करेंगे और मुझे ही गॉड का टाइटल तो मिल ही जाएगा। और बोलती है कि आखिरकार क्या गॉड को भी क्या पॉइजन लग सकता है? फिर वो अपने मेन कैरेक्टर से माफ़ी मांगती है और बोलती है कि मुझे माफ़ करना, जो आपके अंदर जो कीड़ा है ना पॉइजनस, जो आपके अंदर जो पॉइजनस कीड़ा है उसे मैं नहीं निकाल सकती, क्योंकि जो मेरी करंट की स्किल है उससे मैं नहीं निकाल सकती। वो बोलता है ऐसा है क्या? उठती है और बोलती है लेकिन आप चिंता मत करो, मैं बहुत सारी किताब पढ़ूंगी या इधर उधर ढूंढूंगी, मुझे कुछ ना कुछ तो तरीका मिल मिल ही जाएगा। अपना वेंकट बोलता है ऐसा है क्या, मुझे नहीं लगता कि तुम निकाल सकोगी। जो वांगे पलंगे लोग रहते हैं वो अनरिलायबल रहते, उन्होंने जो पॉइजन दिया है उसका एंटीडोट उनके पास नहीं है, ये कौन करता है? अगर मैं रहता तो मैं पहले एंटीडोट बनाता फिर बाद में जहर बनाता। फिर वो बोलती है कि इसके अलावा जो तुम्हारा जो आपके अंदर जो पॉइजन है उसको इमीडिएटली निकालने निकाला नहीं जा सकता, आपको जो सिम्टम्स आ रहे हैं वो मुझको बता दो, मैं ये पूरा लिख लेती हूँ, फिर मैं आपके लिए एक एंटीडोट बना दूंगी। वो बोलता है ऐसा है क्या, मेरे अंदर तो कोई इतना स्पेशल सिम्टम नहीं दिखाई दे रहा है, मैं तो पूरा नॉर्मल लग रहा हूँ। लेकिन एक बात है, पहले पहले मैं अपने हाथों को अच्छी तरह यूज़ करता था, लेकिन पता नहीं कभी कभी क्या होता था, मैं अपने हाथों का इस्तेमाल नहीं कर पाता था। और इसके अलावा मैं अपनी इंटरनल स्ट्रेंथ का यूज़ नहीं कर सकता, लेकिन मैं हारने से भी रेजिस्ट करता हूँ। इसके अलावा मैं किसी को चोट भी नहीं पहुँचाता। वो शौकत बोलती है क्या ये जो इमॉर्टल की इनर डिवाइन पावर है इसको भी सील, सील कर सकता है क्या, ये कितना पावरफुल हो सकता है? और बहुत शौक होती है। वो बोलती है ऐसा कैसे हो सकता है, जो सोल लिविंग इंसेक्ट है वो मैंने डीमन लॉर्ड जीव को दे दिया था, उससे उसने बड़ी मुश्किल से अपनी टेन परसेंट पावर को सील कर दिया था। और अगर तुम अपनी पावर को धीरे धीरे खो रहे हो तो ये मेरिडियन ब्लॉक के रिलेटेड होगा और तुम्हारे अंदर पॉइजन है, अगर तुम अपना इंटरनल फोर्स का इस्तेमाल करोगे तब तुम तब तुम्हारी मेरिडियन धीरे धीरे ब्लॉक होती जाएंगी और वो एक दिन कम्प्लीटली ब्लॉक हो जाएंगी। मेन कैरेक्टर बोलता है ऐसा है क्या, तो मैं अपनी स्ट्रेंथ का इस्तेमाल नहीं कर पाऊंगा और मैं क्या फ्यूचर में मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस भी नहीं कर पाऊंगा। वो बोलती है कि मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं जानती मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस के बारे में, लेकिन मैंने तुम्हारे पास एक लड़की को देखा जिसके पास एक स्पेशल फिजिक थी और तुम उसको जो कॉन्गजेन टेम्पल है वहाँ पे लेके जाओ, वहाँ पे तुम्हें एक ओल्ड मॉन्क मिलेगा, वो शायद से तुम्हारी मदद कर पाएगा। मेन कैरेक्टर बोलता है कि कॉन्गजू टेम्पल ऐसा है क्या, मुझे वहाँ पे जाना पड़ेगा। फिर सीन सी होता है, हमें वही मॉन्क को दिखा जाता है जो कि अपने मेन कैरेक्टर के इन में रुका होता है। वो बोलता है कि मैं बहुत थक चुका हूँ, ऐसा लग रहा है कि मैं मर जाऊँगा। फिर वो मॉन्क बच्चा बोलता है कि सीनियर ब्रदर जल्दी चलो, आप बहुत जल्द वहाँ पे पहुँच जाओगे। वो बोलता है कि तुम तुम कह रहे हो ये बहुत ईजी है, लेकिन ये इतना ईजी नहीं है, मेरे कंधे पे बहुत सारा वजन है और उसके कंधे में जो शुगर एप्पल रहते हैं जो मेन कैरेक्टर नहीं देते क्या, वही वो ला रहा था। वो बोलता है कि जल्दी चलो। वो बोलता है नहीं नहीं, मेरे कंधे पे इतना वजन है कि ऐसा लग रहा है कि मैं मर ही जाऊँगा। लेकिन वो ऊपर पहुंच जाता है और बोलता है कि फाइनली फाइनल में जो अपने कॉन्गजू टेम्पल है वहाँ पे आ चुका हूँ, यानी कि ये वही कॉन्गजू टेम्पल में रहता है जहाँ पे कि अपना मेन कैरेक्टर आने वाला है। और हमें उस टेम्पल को दिखा जाता है। फिर हमें शाहू को दिखा जाता है जो कि हवा में उड़ रही थी, जिसने कि अपने मेन कैरेक्टर और दामी को पकड़ रखा था। और अपना मेन कैरेक्टर बोलता है कि कितनी अच्छी जगह है, ये तो अच्छा है कि जो शाहू है उसे उड़ना आता है, वरना हमें ट्रैवलिंग करने में यहाँ वहाँ घूमने में थोड़ी मुश्किल होता है। इसी के साथ ही अपना चैप्टर ये भी खत्म होता है। तो आपके वीडियो कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताना। और हाँ यार, कुछ अपने भाई लोग बोल रहे थे कि एक दो घंटे की वीडियो बनाना, यार मैं बना तो दूंगा लेकिन मुझे एडिट करने में बहुत टाइम लग जाता है। मैं अभी नया नया हूँ, स्टार्टिंग स्टार्टिंग किए एक दो महीने हुए, इसलिए मैं उतना मेरे उतने हाथ नहीं बैठे और मुझे वॉइस ओवर में भी थोड़ी दो चार टेक लग जाते हैं तो उनमें उसमें भी देर लग जाता है। तो मैं एक दो घंटे की नहीं, कम से कम दस बीस मिनट की बनाते जाऊंगा रोज़ से। तो एक दिन में शायद से मैं दो भी डालते जाऊंगा। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा।